हाय फ्रेंड्स मेरी चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम dhoti salwar बनाना सीखेंगे, जिसके लिए हमने ये तीन मीटर प्रिंटेड फैब्रिक लिया है और ये हमारा क्रेप का है। इसी फैब्रिक से हम धोती सलवार बना के तैयार करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि कोई भी वीडियो स्टेप आपसे मिस ना हो। चलिए तो इसकी कटिंग और stitching शुरू कर लेते हैं और लास्ट में पहन के लुक भी दिखाया है कि किस तरीके से आती है पहनने के बाद में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम अपने इस कपड़े को इस तरीके से खोल के और बिछाना बताएँगे, क्योंकि जो सबसे मेन चीज़ होती है वो कपड़ा बिछाना होता है। धोती सलवार के लिए कपड़ा बिछाते कैसे हैं, ठीक है? तो देखिए अभी हम इसको इस तरीके से खोलेंगे और खोल के हम इसको दो तह कर लेंगे इसकी, यानी कि दो फोल्ड में। तो यहाँ से अब हम अपनी पहले बेल्ट निकाल लेते हैं इसमें, जैसे सात इंच की बेल्ट तैयार होगी तो उसमें हम दो इंच एक्स्ट्रा लेके तो हम नौ इंच की यहाँ से पहले बेल्ट के लिए एक सीधा लाइन बना के और इस तरीके से एक सीधी लाइन बना के और इस कपड़े को कट कर लेंगे बेल्ट के लिए। तो ये मैंने कपड़ा कट कर लिया है जिसमें से मैं बेल्ट बनाऊँगी। इसमें मुझे कुछ कपड़ा जोड़ना होगा, मुझे 22 इंच की बेल्ट चाहिए। आपकी जितनी भी कमर है उससे पाँच इंच ज़्यादा लेते हैं बेल्ट, ठीक है। वो मैंने साइड में कर दिया है, जो इसमें से थोड़ा बहुत फैब्रिक बचेगा उसी में से लगा लेंगे। अब इस तरीके से देख ली बिछाना है, मैं आपको फिर से बताती हूँ किस तरीके से बिछाना है इसको। ये देखिए पहले दो तह की मैंने और फिर एक कोना उठाई, ये कोना उठा के, ये देखिए कोना उठा के और ऐसे तिकोना कर देना है आपको और अच्छे से इसको सेट करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने अच्छे से इसको सेट कर दिया है। जो ऊपर कपड़ा निकला हुआ है थोड़ा सा उसे हम अपनी मोहरी वगैरह में यूज़ कर लेंगे। तो ये जो रखने के बाद में कपड़ा दिखाई देता है वो इस तरीके से कुछ दिखाई देता है। और देखिए जो इसकी लंबाई आती है वो मैक्सिमम 35 इंच के बराबर इसमें से निकलती है, लेकिन अगर आपकी हाइट 40 है तो आप इसमें अपना वो भी कर सकती हैं, अपना क्या बोलते हैं उसको, बढ़वा मोहरी भी लगा सकती हैं। अब मैं यहाँ से आठ इंच पे आसन के लिए निशान लगाऊँगी और डेढ़ इंच पे ऐसे सीधा निशान लगाऊँगी ऐसे, और हल्की सी गोलाई दे देंगे खुली वाली साइड को, ठीक है। ये हो गया। अभी हमें क्या करना है कि यहाँ से आपको डेढ़ इंच पे, ये डेढ़ इंच पे या कोना है जो यहाँ पे निशान लगाना है और इसको इस तरीके से गोलाई दे देनी है। अब ये हो गया हमारा। अभी हम क्या करेंगे, इसमें टोटल तीन निशान लगते हैं। अब यहाँ से मैं मोहरी के लिए निशान लगाऊँगी। तो मोहरी है यहाँ पे मेरी छः इंच पे, तो मैं यहाँ से जो मोहरी के लिए निशान होगा वो मैं साढ़े छः इंच पे लगाऊँगी, ठीक है। यहाँ से साढ़े छः इंच पे लगाने के बाद अब इसको हम इस तरीके से सीधा कर देंगे।
और हल्की सी जो तिरछापन है वो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तो इसलिए जो बंद पार्ट है वहाँ पे थोड़ी सी गोलाई दे के cutting करें। अब मोहरी को कट कर देंगे हम यहाँ से। तो ये देखिए हमने मोहरी को कट कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, जो हमने आसन पे निशान लगाया था यहाँ से उसको भी हम कट कर लेते हैं। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा है, पूरी पट्टी जो मैंने दिखाई थी वो स, वो बची हुई है, उसको भी हम निकाल देंगे और फिर आसन को कट करेंगे, क्योंकि वो हमारी मोहरी वगैरह में यूज हो जाएगी। अब देखिए मैंने आसन को कट कर दिया है। अब जो आपको ये वाली पट्टी सीधी दिख रही है, इसको निकाल के और जो डेढ़ इंच पे कोने पे निशान लगाया है मैंने, उसको भी मैं कट कर दूंगी वहाँ से। तो उसको भी वहाँ से हम कट करके अलग कर दिया है हमने। अब हम क्या करेंगे कि इसको खोलेंगे और देखेंगे, और जो बंद पार्ट होगा आपको एक बंद पार्ट मिलेगा, उसको भी आपको खोलना है। आसन वाली साइड से एक तो खुला पार्ट मिलेगा आपको और एक बंद पार्ट मिलेगा। तो बंद पार्ट को हमेशा खोलें, जैसे मैं खोल रही हूँ। अब ये हो गया हमारा। अब हम इसको खोल लेते हैं। तो ये देखिए, जैसे कि ये ज़्यादा अगर हम उसे गोलाई देते हैं तो ज़्यादा कोना आता है, लेकिन इसमें इतना कोना नहीं आया है। और ये खुलने के बाद में कुछ इस तरीके से दिखाई देती है, ठीक है। दिखाई देने के बाद में फिर इसको हम सिलेंगे। तो सिलना कैसे है, सबसे पहले हमने जो बेल्ट ली थी उसमें हमने जो बचा हुआ फैब्रिक था वो जोड़ लिया है। अब ये जुड़ गया हमारा, दो दो ढाई इंच जोड़ा है हमने। अब हमने इनको अलग-अलग पार्ट में कर लिया है, यानी कि बेल्ट के दो पार्ट लेने हैं, एक पीछे के लिए एक आगे के लिए। ये तो ये हमारा आगे वाला पार्ट है। अब एक बेल्ट का हमने एक सेंटर कर लेना है इसका, ठीक है। सेंटर कर लिया हमने बेल्ट का। अब हमें सिलाई करनी है अपनी dhoti salwar की। जो मैंने ये डेढ़ इंच पे ये हमारा आसन हो गया। अब आसन को हम यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से मिला के। अपने जो जिस कपड़े की हमारी प्लेट डलेगी उसको तो हमें नीचे रखना है और बेल्ट को ऊपर। और जो ये डेढ़ इंच का हमारा कोना है इसकी हमें प्लेट डाल देनी है इसमें। यहाँ सेंटर तक प्लेट आएंगी। जो मैंने कट लगाया है ना अभी, वहीं वहाँ तक इसकी पूरी प्लेट आएंगी। हमारा जो डेढ़ इंच का कोना है। अब प्लेट डालना शुरू करते हैं। तो अब यहाँ से हम इस तरीके से शुरू करते हैं प्लेट डालना। अब प्लेटों का जो डायरेक्शन होगा वो मैं एक पहले एक सवा इंच के बराबर खाली सिल लीजिए और फिर मैं डायरेक्शन अपनी साइड कर रही हूँ। ध्यान रखें आप, जो प्लेटों का डायरेक्शन यानी कि प्लेटों का मुंह होता है वो मैंने अपनी साइड को किया है। और मैं प्लेट जो उठा रही हूँ वो करीबन ढाई इंच की है, यानी कि प्लेट की जो चौड़ाई है वो ढाई ढाई इंच है। तो आपका जो, आप चाहे हेल्दी हैं चाहे आप मतलब पतले हो, तीन मीटर ही फैब्रिक इसमें लगता है।
क्योंकि ये ट्रायंगल में कटती है तो ट्रायंगल बनाने के लिए हमें कम से कम तीन मीटर फैब्रिक चाहिए ही चाहिए और उससे ज़्यादा इसमें लगता भी नहीं है, क्योंकि उसमें अगर हम ज़्यादा लगाएँगे तो बात वो ही पड़ेगी, सिर्फ एक ट्रायंगल शेप में हमें कपड़ा निकालना होता है। अब देखिए मैं बिल्कुल बराबर बराबर, और ध्यान रखें फ्रेंड कि जो हमारा ये कपड़ा है जो तीन इंच पे मैंने निशान लगाया था वो हमारा उस सेंटर वाले पॉइंट पे आना चाहिए जो मैंने बेल्ट में लगाया है, वो मैं आपको भी दिखा दूंगी। तो ये देखिए यहाँ तक पूरा कर देना है और जो डेढ़ इंच का हमारा कोना है वो इसी कट से मिलना चाहिए जो मैंने बेल्ट के सेंटर में लगाया था अभी। अब इसकी हमें ऐसे एक दो छोटी छोटी प्लेटें बना के ऐसे और यहाँ पे सिल देंगे इनको। बस अभी आप ध्यान दें यहाँ पे कि मैंने डायरेक्शन अभी अपनी साइड किया था, अभी मुझे दूसरी साइड डायरेक्शन करना है, यानी कि जो प्लेट का मुंह है वो मुझे उसके सामने करना है। मतलब फर्स्ट टाइम मैंने अपनी अपनी साइड किया था, सेकंड टाइम मुझे दूसरी साइड करना है, तभी हमारी धोती सलवार का लुक आएगा। क्योंकि कुछ लोग यहीं से कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कैसे आया घेरा, तो वो इसी तरीके से आता है कि जो इनका डायरेक्शन होता है वो हमें चेंज करना होता है। बस यही छोटी छोटी चीज़ें हैं इसमें सीखने के लिए। और ये एक पैर तैयार हो रहा है, जो इसका दूसरा पाँव होगा उसको भी सेम करना है हमें, क्योंकि हमने बेल्ट के दो पार्ट कर लिए थे, एक एक पार्ट के लिए, दूसरा दूसरे पार्ट के लिए। अलग अलग मैं बता रही हूँ क्योंकि एकदम से लेंगी तो शायद आपको समझ में नहीं आएगा। और ध्यान रखें सवा इंच मैंने वहाँ से छोड़ा था, दूसरी साइड से सवा इंच यहाँ पे छोड़ना है और सारा कपड़ा हमें प्लेट डाल के यहीं पे एडजस्ट करना है। ये देखिए ये हमें पूरा कपड़ा यहाँ तक डाल देना है और बस इसको अब सिल देंगे। बैक साइड से भले ही आपका दो ढाई इंच से ज़्यादा भी होगा तो चलेगा। तो देखिए फ्रेंड मैंने डाल दी है, मैं आपको एक बार लुक दिखाई देती हूँ। तो देखिए ये इस तरीके से हमारा डलने के बाद में इसका लुक आ रहा है। अभी हम एक सिलाई इसके ऊपर से लगा देते हैं, एक सिलाई हम इसमें लगा लेंगे और फिर इसका दूसरा पाँव है उसको भी हम सेम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए, और आप मुझे Instagram और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकती हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। तो यहाँ से देखिए दोनों हमने सेम तैयार कर लिए हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा मैंने बेल्ट के दो पार्ट कर लिए थे, एक एक पीछे वाले के लिए, एक आगे वाले पार्ट के लिए। अब हम इनका आसन सिल लेंगे, दोनों पार्ट मिला के आपस में, और हम इनका आसन सिल लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों आसनों को मिला लिया है और बेल्ट भी हमने, इस बेल्ट तो हमारी ऑलरेडी जुड़ी गई थी जब हमने प्लेट भरी थी साथ के साथ। अब हमारा ये वाला डायरेक्शन हो गया। अब हम एक सिलाई इसके ऊपर से लगा लेंगे ताकि जो बीच में जॉइंट है वो अच्छे से मजबूत हो जाए। अब ये हो गया। अब हम इसमें यहाँ पे इलास्टिक नेफा जो भी बनाना चाहती हैं उसके लिए बना लेंगे। तो हम करीबन आधा इंच के बराबर सिलेंगे कपड़ा और एक इंच के बराबर खाली छोड़ के सीधी सिलाई लगा देंगे। अब इसको कट कर देंगे अब यहाँ पे इन दोनों को ऐसे ओपन करके और सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे हमारा नाड़ा इलास्टिक जो भी डालेंगे उसके लिए जगह बनेगी। तो अब इसको देखिए हमें ऐसे खोल के और ऐसे फोल्ड कर लेना है नाड़े के लिए। ठीक है, ये हमने नाड़े के लिए फोल्ड कर दिया है। अब इसको हम आधा आधा इंच के बराबर फोल्ड करते हुए जाएंगे और पूरे ही डायरेक्शन में सिल देंगे। तो देखिए हमने अच्छे से इसको सिल दिया है। अभी हम इसकी मोहरी बना लेते हैं। तो मोहरी बनाने के लिए फ्रेंड देखिए, जैसे ये हमारा पार्ट था और ये हमने करीबन दो इंच की एक पेपर पेस्टिंग लेके और उसको प्रेस कर लिया है और बस इसको यहाँ पे रखना है। और ये हमारी लगभग डेढ़ इंच की बढ़वा मोहरी रहेगी, क्योंकि हमें ये सलवार चालीस की बना के कंप्लीट करनी है। और वैसे भी चालीस से थोड़ी बहुत ऊपर बन जाएगी तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि धोती सलवार में कहाँ पे दिक्कत आती है, भले ही फुल साइज की हो लेकिन जब झुकते हैं तो पीछे से वो उठती है। तो ये जो बढ़वा मोहरी लगाते हैं वो इसी वजह से लगाते हैं ताकि जब हम झुकें तो सलवार पीछे से ना उठे। तो ये चीज़ ज़रूर करें तो कभी भी आपको ये धोती सलवार पहनने में दिक्कत नहीं आएगी। अब देखिए छः इंच की हमें मोहरी तैयार करनी है, तो हमने सिर्फ आधा इंच एक्स्ट्रा लिया था, साढ़े छः पे cutting की थी। अब उतना हमारा मार्जिन हो जाएगा इसमें और बस इस पे हम यहाँ से सिलाई कर लेते हैं। पूरे कपड़े पे हम सिलाई कर लेंगे और इसमें ज़्यादा मार्जिन की आवश्यकता नहीं है, जितना है उतना ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, बनने के बाद में धोती सलवार कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।